Hello students, welcome to PVR study. तो बच्चों, आज की इस क्लास में आप देखेंगे कक्षा नौ की NCERT गणित और आपका एक नया अध्याय शुरू हो चुका बेटा। एक्सरसाइज आपका थर्टीन शुरू हो चुका है, ठीक है, जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। आज आप जो आप शुरू कर रहे हैं, इसमें आप थ्री डी आकृतियों के बारे में पढ़ेंगे, थ्री डायमेंशनल फिगर। वो क्या होता है, जैसे आपने पेपर देखा होगा, हाँ, पेपर जिसपे आप लिखते हैं, पन्ना वगैरह या चटाई वगैरह, ये टू डायमेंशनल फिगर हैं। या मैथ में अगर बात करें, आपने आयत पढ़ा है, वर्ग पढ़ा है, त्रिभुज पढ़ा है, ये सभी टू डायमेंशनल फिगर हैं। लेकिन अब आप क्या पढ़ोगे, इंग्लिश में बात करें तो आप क्या पढ़ोगे जानते हो? क्यूबाइड, ठीक है, यानी घन और घनाभ, समझ रहे हो? एक एग्जांपल देख लो छोटा सा, देखो कुछ दिख रहा है आपको? आ, ये एक डिब्बा है ना, इसमें अगर आप ध्यान दो तो इसमें बेटा देखो ये लंबाई है इधर में, हाँ ठीक है, इधर में देखो चौड़ाई है, देखो चौड़ाई है, ठीक है, और ये ऊंचाई है ऐसे ऐसे, है ना, यानी इसमें लंबाई भी है, चौड़ाई भी है, ऊंचाई भी है, ये थ्री डायमेंशनल फिगर है, जिसे क्यूबाइड आप कह सकते हो। क्यों ऐसे तो कोई बोलते हैं ना कुछ, क्यों भाई? ठीक है, एक चीज और समझो, जो आयत से आपका बनता है ये वर्ग से बनता है। ये देखो चारों तरफ लगभग बराबर लग रहा होगा, है ना, इसमें भी वही सब कुछ है। अगर आप ध्यान दो तो इसमें भी सब कुछ वही है। इसको डिब्बा में फेंका नहीं इतना दिन से, इसीलिए मैं रखा हूँ, कैमरे का डिब्बा था ये। ये थ्री डायमेंशनल फिगर है। इसमें आप देखो तो लेंथ भी है, ब्रॉड भी है, हाइट भी है, सब है, गहराई भी है ना। तो यही चीज आप पढ़ने वाले हो। जो फिगर पीछे बना है कुछ ऐसे ही बना है, समझ गए ना। इनका क्या पढ़ेंगे, आयत, जो भी क्षेत्रफल या जैसे भी क्वेश्चन में रहेगा वो सब चीजें हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ से आप याद रखो, इसमें छह फेस होते हैं। देखो समझ लो छह फेस कैसे, एक इधर से है, एक नीचे हो गया दो, नहीं तो ऐसे सीधा सीधा समझो, एक इधर से, एक इधर भी होगा उसे जस्ट अपोजिट दो, हाँ, एक ऊपर तीन, दो, तीन हो गया, एक नीचे चार और एक इधर पांच और एक दूसरे साइड से छह। इसमें छह फेस होता है, याद रखना, ठीक है। अब तक जो आप लोग पढ़े हो वो छह फेस वाले नहीं थे, आप दो ही में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो इस बात को आप लोगों को बहुत ही ध्यान से समझना है। अब चलिए क्वेश्चन देखिए, ध्यान दीजिए क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में कह रहा बेटा 1.5 मीटर लंबा, 1.25 मीटर चौड़ा और 65 सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का एक डिब्बा बनाया जाना है। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, लंबाई ज्यादा बता रहा है ना, 1.5 मीटर लंबा यानी 1.5 मीटर लंबा है, लेकिन चौड़ाई अगर आप देखो तो चौड़ाई लंबाई के तुलना में कम है, हाँ कम है ना, कह रहा 1.2 मीटर चौड़ी है और गहराई और कम है, सेंटीमीटर में दिया, इसे आप मीटर में चेंज करोगे तो 0.65 मीटर होगा। ये इतनी क्या है, गहरा है या ऊंचाई समझ सकते हो। ये डिब्बा बनाना है, कह रहा है कि खुला रखना है, ऊपर का जो भाग है उसे खुला रखना है, ऊपर उसमें आपको कुछ भी चीज नहीं लगाना है, समझ रहे हो, ऊपर आपको उसे खुला रखना है।
आगे प्लास्टिक सीट की मोटाई को नगण्य मानते हुए कि सीट कितनी मोटी है उसको नगण्य मानते हुए डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक क्षेत्र का प्लास्टिक का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखो समझो, यहाँ समझो, ये मान लो हमारा वो डिब्बा है जो बनाया जाना है। एक चीज ध्यान रखना, पीछे ये ऊपर खाली छोड़ना है, खुला कह रहा है इसको खुला छोड़ना है, इसको आपको नहीं गिनना है। ऊपर साइड क्या करना है, आपको नहीं गिनना है। जैसे समझ लो थोड़ा सा अच्छे से समझ लो, समझ रहे हो तो इसमें बड़ा धूल लगा इसलिए बड़ा गंदा लग रहा है ये। अब क्या बताऊं, देखो इसमें क्या करना है, ऊपर साइड आपको खुला छोड़ना है, ऊपर साइड खुला छोड़ना है, ऊपर साइड आपको कुछ नहीं लगाना है, ठीक है। ये चीज आपको खुला छोड़ना है, बाकी चीजों का आपको एरिया फाइंड करनी है। क्लियर, ठीक है। अब चलो मैं आपको बताता हूँ इस चित्र के माध्यम से। देखिए हमारा जो फिगर है इसमें थोड़ा देखने में ज्यादा लंबाई चौड़ाई में अंतर नहीं लग रहा बेटा, लेकिन आप कुछ भी एक तरफ को मान लोगे एक तरफ ज्यादा है, ठीक है। 1.5 मीटर लंबा है, हम मान लेते हैं कि ये हमारी क्या थी, लेंथ थी, 1.5 मीटर लेंथ है ये। ये हाइट आपका जो हो गया वो कितना है बाबू, वो कितना है भाई, ये आपका हाइट हो जाएगा ना, किधर साइड में ये हाइट होगा, ये ये 0.65 मीटर है जो कि पैंसठ सेंटीमीटर दिया, अभी मीटर में बदलना बता दूंगा, ठीक है। ये आपकी क्या हो जाएगी, चौड़ाई हो जाएगी, ब्रॉड। क्यों, यही तो होगा। आप लोगों को हो सकता है फिगर में थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा हो क्योंकि ये फिगर थ्री डायमेंशनल है। हाँ देखो, ये आपका जो गहराई या फिर अगर हम ऊंचाई बात करें तो ये वाला होगा, ये आपका चौड़ाई है 1.25, ठीक है, ऐसे लिख लो, क्लियर। अब क्या करना है, हमें इसका एरिया फाइंड करनी है। देखो हमें निकालना क्या क्या है, एक मिनट समझो ध्यान से। देखो बाबू, सबसे पहले तो हमें आ, ये वाला आ, मैं कैसे खोल के बताऊं इसको फाड़ के, क्या, एक मिनट रुको। देखो बच्चों, इसको मैं ओपन करके ऐसे बता रहा हूं, यहां समझो, हमें ये लेंथ दिया है, ठीक है, समझ रहे हो, ये लेंथ दिया इधर साइड का, तो हमें इधर साइड का एरिया निकालना है, समझ रहे हो। इसका जस्ट उल्टा भी एरिया निकालना है, अगर मैं ऐसे इसको घुमा दूं तो इधर का भी एरिया निकालना है, ठीक है, और हमें इधर का भी एरिया निकालना है, समझ रहे हो, उस डिब्बे में, क्योंकि डिब्बा बनाना बिल्कुल ऐसे ही। और हमें इसका जस्ट उल्टा अगर मैं घुमाऊं तो इधर का भी एरिया निकालना है, और हमें नीचे का भी एरिया निकालना है इसका, लेकिन ऊपर वाला छोड़ देना है। समझ में आया ना? हमें पांच तरफ का एरिया निकालना है बाबू, ठीक है, छह का नहीं, इसमें छह फेस है, समझ गए ना? डिब्बा से समझ लो, ये चित्र बिल्कुल ऐसे ही है, थोड़ा सा कम सही बना होगा लेकिन आपके बुक में दिया है तो बिल्कुल ऐसे ही बनाना है, समझ गए? अब चलो हम निकाल के आपको दिखाते हैं, फटाफट लिखो, लिखो दिया है लंबाई बराबर, लिखने वाली चीजें मैंने लिख दिया, ध्यान दीजिए। आप देखो बेटा, समझना है बाबू, बहुत ही ध्यान से समझो, भले टाइम कुछ लग जाए, समझ लो। लेकिन देखो हमें इसका एरिया निकालना है ना, तो सबसे पहले हम इस साइड का निकालेंगे। इसमें क्या क्या है, चौड़ाई है और ऊंचाई है, बोलो यही है ना, चौड़ाई और ऊंचाई है ना, इसमें लंबाई तो नहीं है ना इधर, नहीं ना। तो लिखो चौड़ाई को किससे लिखते हैं, बी से, ऊंचाई को एच से। तो आप क्या लिखोगे, बी इंटू एच।
ठीक है भैया, किसी भी सरफेस का अगर आप एरिया निकालते हो तो लंबाई चौड़ाई का गुणा करते हो ना, जैसे आयत में करते थे। अगर आपको बेसिक नहीं आता तो नहीं समझ में आएगा, बेसिक मैथ आपको आनी चाहिए, ठीक है। सबको जोड़ना है, प्लस इसका हमने कर लिया इधर साइड का, अब इसके जस्ट अपोजिट इसको घुमाओ डिब्बा, ध्यान दो ऐसे, इधर साइड का भी निकालना है, इसका भी बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा बी इंटू एच, है ना, वही हो जाएगा ना भैया। तो यहाँ पे लिखते चलो बी इंटू एच, ये तो आपका हो गया दोनों तरफ का, इधर का साइड का हो गया, एक मिनट, इधर का हो गया और इधर का हो गया। अब देखो इसमें समझना है वो क्या, लंबाई और ऊंचाई कहाँ पे होगी, लंबाई और ऊंचाई किधर होगी, मैंने दोनों साइड का कर लिया। अब इधर का देखो, इधर का भी निकालना है, इधर का भी निकालना है। तो भैया इधर क्या है, लंबाई है और ऊंचाई है, तो दो ये भी हो जाएगा, एक फेस इधर और एक फेस इधर, तो दो बार इसको भी निकाल लोगे लंबाई और ऊंचाई का, तो प्लस एल इंटू एच, यानी लंबाई और ऊंचाई मतलब height, length into height, okay. तो एक बार और, क्योंकि अभी मैंने दिखाया दो बार शामिल है, ये हो गया आपका चार हो गया ना, एक और बच रहा है, वो कौन, नीचे, नीचे क्या है भाई, नीचे क्या है, इस लंबाई चौड़ाई ऊंचाई क्या बोलोगे इसे, हम्म, लंबाई है और चौड़ाई है ना, क्या है कि कुछ और है, बोलो क्या है इसमें, लंबाई चौड़ाई है ना इसमें, हम्म, नीचे लंबाई चौड़ाई है, तो प्लस एल इंटू बी यानी लेंथ इंटू ब्रॉथ। और एक चीज और ध्यान रखना, इसका ऊपर वाला इसको खाली छोड़ देना है, क्योंकि इसको खुला रखना है बोल रहा है, इसको ऐसे खोल देना है डिब्बा, इसमें मेरी इज्जत देख लोगे, दिखा दूंगा कुछ रखा है। तो ये क्या है, ऐसे खोल दोगे, ठीक है, ऊपर वाला नहीं निकालना, इसलिए पांच ही कर रहा हूँ, कह रहा खुला छोड़ना डिब्बा को। चलो अब क्या करना है, सबको जोड़ लो बाबू, जोड़ लो भैया, कोष्टक खुलेगा, आप जानते हो क्या हो जाएगा, ये बी का एच में मल्टीपल होगा तो ये आपका बी एच हो जाएगा, प्लस ये भी आपका बी एच हो जाएगा, एल एच हो जाएगा, कोई बताता नहीं डिटेल में बता दे रहा हूँ, प्लस ये भी एल एच हो जाएगा, प्लस ये भी एल बी हो जाएगा। देखो बी एच बी एच दो बार है, ठीक है भाई, एल एच भी दो बार है बाबू, तो ये आपका सूत्र बन जाएगा क्या, ये टू बी एच और ये टू एल एच हो जाएगा। मैं डिटेल में बहुत बता रहा हूं आपको। तो ये two B H plus two L H और प्लस ये एल बी, ध्यान रखना इन दोनों में कॉमन हो जाएगा राजा दो, तो ये आपका हो जाएगा V H plus L B, ना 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 B H plus L H, ठीक है, कोष्ठक बंद, और ये एल बी अलग से हो जाएगा। इसी में मान रख दो लाके भाई साहब, जितने भी मान दिए आपको, ठीक है, सारा आंसर आपका आ जाएगा। चलो मान रख के मैं हल करवा देता हूं, लिखते चलो। दो देखो भैया चौड़ाई कितनी थी? बी मतलब चौड़ाई बाबू, ठीक है? चौड़ाई कितनी थी? 1.25 point two five into H. Height कितनी थी? पैंसठ सेंटीमीटर। एक चीज़ यहाँ समझ लो साइड में, ठीक है? देखो भैया यहाँ समझ लो, चूँकि वन मीटर में सौ सेंटीमीटर होता राजा, और इसलिए वन सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होता है, ठीक है? समझ रहे हो? इसलिए जब एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होता है तो पैंसठ सेंटीमीटर में बाबू पैंसठ बटा सौ मीटर होता है, ठीक है? और पैंसठ बटा सौ को अगर तुम हल करोगे राजा तो ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव मीटर आएगा, समझ गए? इसलिए मैंने हाइट को पैंसठ सेंटीमीटर पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव मीटर लिख दिया था, ठीक है? क्लियर? चलो अब हाइट पे क्या रखोगे? Zero point six five, okay done, plus L यानी लेंथ 1.5 इंटू हाइट 0.65, ये मैंने अंदर के सारे मान को पुट कर लिया, ओके डन। बाहर में आ जाओ, प्लस एल यानी लंबाई, बी मतलब ब्रॉड यानी चौड़ाई 1.25। इन सबको आपको कैलकुलेशन कर लेना है और आंसर आपके सामने पटक पटक के आ जाएगा। चलो ऊपर मिटाओ, ऊपर मिटा रहा हूँ, लिख लो जल्दी से, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो बेटो, बट्टो बट्टो जल्दी जल्दी। देखो अब इसमें बेटा आपको कैलकुलेशन आना चाहिए बाबू, ठीक है? इनको दोनों को आप गुणा करोगे तो ज़ीरो पॉइंट लिखो आगे लिखो फटाफट पहले दो, इनको दोनों को गुणा करोगे तो zero point eight one two five आएगा, गुणा करना सीख लो। प्लस इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को भी मल्टीपल करना है, इनको मल्टीपल करोगे क्या आएगा जानते हो? ये आएगा। इतना तो आपको आना ही चाहिए कैलकुलेशन। और ब्रैकेट बंद प्लस इन दोनों का गुणा कर लो, 1.875 आएगा, ठीक है भाई साहब। इन दोनों को जोड़ लो राजा, इनको जोड़ोगे तो कितना आएगा जानते हो? बोलो, सत्रह समथिंग आएगा, one point seven eight seven five, one point seven eight seven five लगभग। जोड़ लो इनको नीचे ऊपर रख के, नहीं आता तो कमेंट करके बताना कि मुझे जोड़ना नहीं आ रहा है, तो कोई उपाय बताया जाएगा आपको। हाँ, इनको गुणा कर लो भाई साहब, कितना आएगा जानते हो? इतना आएगा, एक अंक पर दशमलव आएगा, plus one point eight seven five. इनको आप फाइनल में जब जोड़ोगे बाबू तो आपका आएगा five point four five zero zero metre का स्क्वायर आंसर आएगा। इसमें कोई डाउट नहीं ना? ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। इसमें सेकंड पार्ट भी पूछा है, जल्दी से इसे लिख लो, मैं सेकंड पार्ट पे आगे बढ़ता हूँ, कर लो जल्दी से। चलो स्क्रीनशॉट लो फटाफट।
ठीक है, ओके, चलो। तो बेटा देखो अगला इसका सेकंड पार्ट क्या कहता था, ध्यान दो क्वेश्चन में एक बार स्क्रीन पर फिर से आ रहा है। देखो सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, ध्यान से देखो, कह रहा है इस सीट का मूल्य यदि वन मीटर सीट का मूल्य बीस रुपया है, ये थोड़ा अलग गलत लिखा मुझे लग रहा है। इस सीट का मूल्य यदि वन मीटर सीट का मूल्य बीस रुपया है, यानी वन मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बीस रुपया है, ठीक है। क्वेश्चन ये है, किताब में देख लेना, वन मीटर स्क्वायर सीट का जो मूल्य है बाबू वो क्या है, बीस रुपए है। तो टोटल सीट का प्राइस ज्ञात करना है, इस सीट का मूल्य मतलब निकालना है, ठीक है। आ, देखो कोई भी सीट या प्लाई या कोई ऐसा चीज अगर आप लेने जाते हो तो उसमें उसका जो प्राइस होता है वो वन मीटर का नहीं होता, वन मीटर स्क्वायर का होता है। जैसे ये बोर्ड बना है ना, अगर कोई व्हाइट बोर्ड लेने जाएगा तो इसका प्राइस ऐसे बताते हैं मीटर स्क्वायर में, ठीक है, मीटर में नहीं। तो क्या करोगे, दूसरा लिखो फटाफट, इसको मिटाओ, सेकंड पार्ट में लिखो यहाँ पर, चूंकि चूंकि वन मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बराबर बीस रुपया, ये क्या है, दिया है, ठीक है बाबू। तो यहाँ लिखो, इसलिए 5.45 मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बराबर क्या करोगे जानते हो, बीस से इसको गुणा कर दोगे, ठीक है भाई साहब, ठीक है बाबू, इसका मल्टीपल कर दोगे तो आपको मिल जाएगा one zero nine point zero zero metre, अरे रुपया आएगा भैया, रुपया, ठीक है, एक सौ नौ रुपये लगभग। समझ में आया? इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो गया। बच्चों आज क्लास शुरू होने में काफी देर हुई थी, इसके लिए माफी चाहते हैं क्योंकि क्वेश्चन में बहुत सारा इसमें तिकड़म था, समझाना था। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
Exercise 13.1 चल रहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो चुका है, सेकंड नंबर देखेंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। ऐसे एक फिगर है, देखो बेटा पढ़ो क्या कह रहा है कि एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः पांच मीटर, चार मीटर और तीन मीटर है, यानी लंबाई पांच मीटर है बाबू। तो कहने का मतलब अगर हम इसका माने तो ये फाइव मीटर है, ओके डन। और इसकी क्या कह रहा है, चौड़ाई चार मीटर है, यानी ये कितना है राजा, फोर मीटर है, और ऊंचाई तीन मीटर है। तो कह रहा है सात रुपए पचास पैसे मीटर की दर से इस कमरे की दीवारें और छत पर सफेदी कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। यानी किस, कोई जो कमरा है उसमें दीवार पे पेंट करवाना है और छत पर ऊपर में भी, कभी फर्श में तो पेंट होता नहीं है, हाँ फर्श तो अलग चीज है, उसकी अलग सर्विस होती है। पेंट जो होता है पेंटिंग दीवारों में होती, छत में ऊपर होती है, ना। तो हमें कुल मिला के इसका क्षेत्रफल, इसका खर्चा नहीं निकालना, याद रखना नीचे वाले का, ठीक है। फर्श का हमें कुछ नहीं निकालना बाबू, ठीक है, समझ रहे हो ना। हमें ऊपर ऊपर का हिसाब निकालना है, फर्श का कुछ नहीं करना है। बात पक्की? चलो अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसका एरिया निकालेंगे।
समझ रहे हो? एरिया आप निकाल लोगे ना? देखो आ, हमें क्या करना है? हम्म, पहली बात तो हमें छत का क्षेत्रफल निकालना है, दोनों दीवालों का निकालना है। तो दोनों दीवालों का जब आप निकालोगे तो इसमें क्या मिलेगा आपको, जरा सोचो। इसमें आपको चौड़ाई मिलेगा और ऊंचाई मिलेगी। हाँ, चौड़ाई और ऊंचाई मिलेगी ना, और ऊपर लंबाई और चौड़ाई मिलेगी, यही ना। जैसा कि मैं आपको पहले क्वेश्चन में बता चुका हूं और इंट्रोडक्शन पार्ट में भी बता चुका हूं। अगर आपने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट नहीं देखा तो कमेंट करना, डिस्क्रिप्शन में चेक करना, आपको लिंक मिल जाएगी। तो बेटा इसके अकॉर्डिंग अगर आपको तीन साइड के आपको एरिया निकालने हैं तो आप क्या लिखोगे? लिखो कमरे का क्षेत्रफल बराबर, देखो चाहे तो इनको तीनों का अलग अलग निकाल के जोड़ो तो आपको पता है क्या हो जाएगा, एल इंटू बी, हाँ एल इंटू एच, जैसे मैं अभी फर्स्ट क्वेश्चन में करवाया था, नहीं देखे हो देख लो एक बार, और चाहे तो इनको एक ही बार में लिख दो तो एल प्लस बी हो जाएगा, यानी टू एच कॉमन हो जाएगा, एल प्लस बी, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं ना, इंटू एल इंटू बी यानी लेंथ इंटू ब्रॉड, ये छत वाले का हो गया, ये तो हो गया आपका साइड साइड की दीवारों का, ठीक है। आ, क्या करोगे, प्लस होगा इंटू होगा, एल इंटू बी, लंबाई इंटू चौड़ाई, ठीक है, ये क्या होगा छत वाले का अलग से, ओके। चलो सारे मान रख दो बेटा। देखो इसमें टू तो ठीक है, एच यानी हाइट आपको थ्री दिया है ना, यही तो दिया है, और एल यानी लेंथ कितना दिया फाइव, बी चौड़ाई कितना चार दिया था, मैंने ये कोष्ठक लगा लिया बड़ा वाला, ठीक है। एल आपका फाइव है, बी आपका फोर है, ओके, ये सिक्स हो गया, ये आपका नाइन हो गया बेटा। तो कोष्ठक खोल देंगे तो ये नाइन ऐसे मल्टीपल हो जाएगा और प्लस इंटू ट्वेंटी, ये बीच में प्लस होगा यार, ये सब जुड़ेंगे आपस में, क्यों जुड़ेंगे कि गुणा होगा भाई? देखो तीनों क्या होंगे आपस में जुड़े हैं, तीनों जुड़े हैं आपस में भाई साहब, ये दोनों जुड़ गए थे तो कॉमन हो गए। आ, मुझे बताना ही पड़ेगा इसको, क्वेश्चन लिख लो, मैं अभी डिटेल में बता देता हूँ, लिख लो पहले। चलो तो ये आपका हो गया प्लस, ये भी प्लस हो गया, तो बेटा ये आपका 54 प्लस ट्वेंटी यानी आपका हो गया 74 मीटर स्क्वायर, ये हो गया एरिया, ठीक है। ये 20 है मतलब 20, इसमें कोई डाउट है तो बताना। अभी मैं ये फार्मूला समझा देता हूँ ये कैसे आया, वास्तव में इसका मतलब क्या है, मैं अभी सब बता दे रहा हूँ आपको। पहले ये क्वेश्चन पूरा कर लो, अभी आंसर नहीं आया, अभी सिर्फ क्षेत्रफल आया है। अब लिखोगे दीवारों को सफेदी कराने का खर्च बराबर, दीवारों को सफेदी कराने का खर्च इक्वल यानी total cost of painting equal 74 into आपका जो प्राइस था इसमें कितना था भाई, सेवन पॉइंट समथिंग क्या था, सात रुपया पचास पैसा ऐसे कुछ था ना। गुणा करके देखो इसका कितना आएगा, मल्टीपल करके देख लो एक बार फटाफट, पाँच सौ पचपन रुपये लगभग आएगा। कितना आएगा, पाँच सौ पचपन रुपये खर्चा आएगा। ये आपका आंसर हो गया बाबू, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को ना, एकदम क्लियर। अब मैं ये सूत्र के बारे में आपको थोड़ा डिटेल बता देता हूँ, इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं फार्मूला समझा देता हूँ।
देखो भाई, इसको एक कमरा मान लो, रूम, ठीक है, क्योंकि इसमें ऊंचाई भी है। अब कोई हम टू डायमेंशनल फिगर नहीं दिखा सकते इसमें। तो इसमें क्या है, लंबाई है, हाँ, ये चौड़ाई है, ये चौड़ाई है ना इधर, और ये ऊंचाई भी तो है ना ऐसे में, जिसे गहराई है ऊंचाई बोल सकते हो। तो जो अगर ये मान लो कमरा है, तो कमरे में बाबू अगर पेंटिंग होगी तो क्या इस दीवार पे होगी ना, होगी ना, इधर दीवार पे भी होगी, ऊपर छत में भी होगी, लेकिन नीचे तलहटी में नहीं होगी ना। तो हमें किधर किधर का निकालना है एरिया, जानते हो? हमें दीवालों का निकालना है चारों तरफ का सबका, और छत का निकालना है, लेकिन जमीन का नहीं निकालना है, समझ रहे हो? सबका निकाल के जोड़ लेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए आप पहला वीडियो देखो, ये पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाएगा पीछे, ठीक है। और इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देख लेना, ज्यादा जानकारी के लिए आप कमेंट करो, बताया जाएगा। फिर भी नहीं समझ में आया तो आप नीचे नंबरों पर संपर्क करिए, समस्या का समाधान किया जाएगा।
प्रेजेंट समय में जो क्लास का समय है वो शाम को छः बजे PVR study Allahabad channel पर और सुबह आठ बजे PVR study 3.0 channel पर ये टाइम चल रहा है, ठीक है बेटा। तो कोई दिक्कत होगी तो बता देना। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्नावली 13.1 क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन ध्यान से देखिए। कह रहा किसी आयताकार हाल के फर्श का परिमाप 250 मीटर है। कोई रेक्टेंगुलर, यानी जैसे ये मैंने बनाया ऐसे आयताकार हाल है, हाल मतलब एक कमरा बड़ा सा, जिसके फर्श का परिमाप यानी पेरीमीटर 250 मीटर है। यदि 10 मीटर सॉरी 10 रुपए प्रति मीटर की दर से, देखो दर दिया है, दर मतलब ये रुपया है, ठीक है, 10 रुपया प्रति मीटर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत पंद्रह हजार रुपए हो, यानी चारों दीवारों पर क्या हो रहा है, पेंट हो रहा है, ठीक है, इसकी लागत पंद्रह हजार रुपए है। तो कह रहा है इस हाल की ऊंचाई कितनी है। चारों दीवारों पर पेंट लगवाया जा रहा है तो पंद्रह हजार रुपए लग रही और दस रुपए प्रति मीटर के हिसाब से खर्चा लग रहा है। तो बताइए हाल की ऊंचाई कितना है। बहुत ही सिंपल है। देखो पहले तो जो दिया आप लिख लेंगे, लिखिए दिया है perimeter of the hall equal to fifty, यानी हाल का परिमाप बराबर 250 मीटर। ये आप नोट कर लीजिए फट से, हाल का परिमाप बराबर 250 मीटर। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे perimeter of the hall equal to 50 metre. Okay, यहाँ पे लिख लो बेटा, दिया है, दिया है लिख लो, इंग्लिश वाले लिख लेंगे गिवन। ओके, अब देखो ये आयताकार है, तो आयत का जो परिमाप होता है बाबू उसका फार्मूला आपको याद है, क्या होता है जानते हो? Two into L plus B, ये परिमाप होता है ना, पढ़े हो ना, बराबर कितना है 250 मीटर। अब इसे ऐसे लिख लो समझने के लिए, बाद में इसका काम लगेगा। क्या निकालना हमें, इसकी ऊंचाई निकालना है कि हाल की जो दीवारें हैं वो कितनी ऊंचाई की हैं। इसमें टोटल खर्चा दिया गया आपका, टोटल पंद्रह हजार रुपये लग जा रहा है, ठीक है। लिखिए। अब पहले हम एरिया निकालेंगे, आखिर उसका एरिया कितना है, लिखो फटाफट सभी। एरिया इक्वल, एरिया इक्वल या फिर क्षेत्रफल हिंदी में, देखो भैया, ये चीज़ समझो, जहाँ कहीं अगर इस तरह का माहौल है, जहाँ खर्चा लग रहा दर है, रेट है ना, वहाँ क्षेत्रफल निकालते हैं तो लागत अपान दर, ये सूत्र लगता है। ठीक है? इंग्लिश में लिखेंगे बाबू cost upon rate, cost upon rate, यानी area equal cost upon rate. तो देखो कॉस्ट जो लग रही है वो फिफ्टीन थाउज़ेंड लग रही है, रेट जो है दस रुपए प्रति मीटर के हिसाब से लग रहा है। फाइनल में एरिया आ गया बाबू आपका पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर। कितना आ गया? पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर। ओके, अब देखो C S A of the hall निकालोगे। सी एस ए मतलब जानते हो, पढ़ाया हूं ना, हाँ, कर्व सरफेस एरिया ना, पृष्ठीय क्षेत्रफल ना, तो क्या निकालोगे लिखो भाई, पृष्ठीय क्षेत्रफल। चूंकि अगर कमरा है तो उसमें थ्री डी आकृति बनेगी ना, हाँ, तो आप लिखोगे C S A, C S A of the hall equal क्या हो जाएगा जानते हो, टू एच और एल प्लस बी, मतलब जो परिमाप होता है आयत का उसी में एच से गुणा कर देते हैं बस, ये क्या हो जाता है सी एस ए। हिंदी में लिखेंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, हाँ, आयताकार हाल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, हिंदी में लिखेंगे, ठीक है, पृष्ठीय ऐसे रहेगा हिंदी में, पृष्ठीय, ये ठा रहेगा, ठा फा ठठेरा, ठीक है बेटा। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर ये फार्मूला लगाओगे, इसको हम ऐसे कर सकते हैं, ध्यान दो, एच को हमने पीछे से गुणा कर दिया, इधर से हटा दिया, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, नहीं, रुको फिर देखो यहाँ समझो। अब क्या करना है, two into L plus B, इसकी जगह पे देखो बाबू यहाँ से तुम 250 रख सकते हो, मतलब 250 इंटू एच। ऊंचाई तो पता है नहीं कि पता है क्या ऊंचाई क्या है, नहीं पता है ना, लेकिन एक चीज देखो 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 देखो, ये क्या है पृष्ठीय क्षेत्रफल ना, सी एस ए ना, और ऊपर देखो एरिया निकाला गया है किसका, इसी रेक्टेंगुलर जो दीवारें हैं उसी का तो निकाला गया ना, हम्म, तो C S A of the hall जो है इसको आप रख रहे हो, इसमें जो इसका मान आया है उसको रख दो फटाफट, कितना आया था इसको लिख लियो ना, बीच में मैं एक छोटा लिखा हूं, तो 1500 आया था ना बाबू, तो यहाँ पे आप 1500 लिख लो, ये 1500 आप रख दोगे इसकी जगह पे, क्षेत्रफल की जगह पे, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये 1500 250 इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा इक्वल एच, यहाँ से जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे एच इक्वल छः ना, यानी फाइनल में यहाँ लिख सकते हो भैया एच बराबर छः मीटर, यानी हाल की जो ऊंचाई है वो छः मीटर है।
समझ में आया ना? किसी को कोई डाउट नहीं। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। फोर नंबर क्वेश्चन की तरफ़ आगे बढ़ते हैं। देखिए बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं, कमेंट के पीछे परेशान ना रहो राजा, ठीक है। जो बच्चे रोज जुड़ते हैं उनका नाम हम बोलते हैं, जैसे कि चंदन कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं, कल्पना पाठक जी जुड़ी हुई हैं और सुधांशु जुड़े हुए हैं, रोहित अग्रहरी जुड़े हुए हैं, प्रिया सिंह, श्वेता कुमारी और भी तमाम बच्चे जुड़े हैं जो डेली जुड़ते हैं, हर एक सवाल का जवाब देते हैं, उनका नाम हम जरूर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर नंबर।